नमस्कार, SPN9news में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बृजभूषण शरण सिंह भारतीय जनता पार्टी का सांसद और पूर्व भारतीय कुश्ती महासंघ का अध्यक्ष। अब बृजभूषण का मामला फिर से तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि बीते दिन महिला पहलवान खिलाड़ी जिसमें साक्षी मलिक, विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया फिर से jantar mantar धरना प्रदर्शन के लिए पहुंचने वाले थे, फिर से वहां पर अपनी आवाज उठाने वाले थे, लेकिन इन पहलवानों को रोक दिया जाता है, जिसके बाद बृजभूषण शरण सिंह के एक एक करके कई बयान सामने आते हैं। बृजभूषण शरण सिंह का ये बयान जो सामने आया है फिर से गर्माता हुआ नजर आ रहा है। फिर से बृजभूषण शरण सिंह के शब्द बिगड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसके बाद बृजभूषण शरण सिंह पर आरोप लगाया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी में रहते हुए उन्हें बचाने की कोशिश की गई है। यहाँ पर तमाम पहलवानों ने जो छह शिकायतकर्ता थी उन्होंने बाकायदा यहाँ पर अपने बयान दर्ज करवाए हैं। उसके आधार पर Delhi Police ने जांच की और जांच करके कई सबूत बरामद किए, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर बृजभूषण शरण सिंह को राहत मिल जाती है। ये सत्ता की पावर का इस्तेमाल किया जा रहा है, ये महिला पहलवान खिलाड़ी कहते हुए नजर आ रहे हैं। इतना ही नहीं, बृजभूषण शरण सिंह का हाल ही में बयान आया है कि बिना यौन मंशा के अगर कोई किसी महिलाओं को छू रहा है, गले मिल रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसके इरादे गलत हैं। वो अपने आप को यहाँ पर डिफाइन करते हुए नज़र आ रहे हैं कि अगर मैं किसी भी खिलाड़ी का हौसला अफजाई करता हूँ या बिना उसकी परमिशन के उसे छूता हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं गलत इरादे से छू रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर एक बात यहाँ पर गौर करने वाली बात है कि जब अगर कोई लड़की आपको परमिशन नहीं दे रही है, यहाँ पर जो खिलाड़ी हैं जो आपको मना कर रहे हैं कि मत छुइए, यहाँ पर कई ऐसी तस्वीरें, कई ऐसे वीडियो सामने आए हैं जो Delhi Police ने खुद सबूत के रूप में दिखाए हैं। उन्होंने कहा है कि यहाँ पर बृजभूषण लड़की को यहाँ पर कमर पर हाथ रखता हुआ नजर आ रहा था। यहाँ पर पहलवानों ने ही खुद बताया है कि बृजभूषण शरण सिंह उनको अपने कमरे में बुलाता था। ये सारी चीजें अगर यहाँ पर सामने आती हैं तो ये क्या मंशा दिखाती है? ये मंशा तो यही है कि आप गलत इरादे से उन लड़कियों को यहाँ पर बुलाते हुए नजर आए, उन लड़कियों को यहाँ पर छूते हुए दिखाई दिए। लेकिन अब जिस तरीके के बयान सामने आ रहे हैं, अब इनका बयान तूल पकड़ चुका है। फिर से यहाँ पर महिला पहलवान खिलाड़ियों का धरना प्रदर्शन लगता है कि वो फिर से जारी करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि जो बीते दिन वो यहाँ पर पहुंचने वाले थे उन्हें रोक दिया गया था, क्योंकि बृजभूषण शरण सिंह को कोर्ट से राहत मिल जाती है, दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट से राहत मिल जाती है, जिसके बाद अब बृजभूषण शरण सिंह के इस बयानों को पकड़ते हुए यहाँ पर मामला गर्माता हुआ नजर आ रहा है। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।